नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल BSA Tricky Classes में। तो दोस्तों सेशन आज का काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आप लोगों में से जितने भी लोग SSC MTS की तैयारी कर रहे हैं, उम्मीद करता हूँ तैयारी आप लोग की बढ़िया चल रही होगी। और आप सभी लोग की तैयारी को और बढ़िया बनाने के लिए, बेहतर बनाने के लिए आज आपका एक टेस्ट होगा छोटा सा। क्या आप लोग रेडी हैं? आज टेस्ट में कुल मिलाकर 60 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, 60 क्वेश्चन। कितने दोस्तों? 60 क्वेश्चन। जीके के होंगे क्वेश्चन, उम्मीद करता हूं, और वही क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो भी हमारी क्लासेस में आप लोगों ने सीखा है, जो आप लोगों को सौरभ सर ने, शिवम सर ने जो भी आप लोगों को पढ़ाया है, अदनान सर ने जो क्लास कराई है, तो उसी में से मैं टेस्ट पेपर तैयार किया मैंने। मैं ये देखना चाहता हूँ कि आज कितने लोग हमारी सभी क्लासेस देखते हैं, और अगर आप सारी क्लास को ध्यान से देख रहे हैं, नोट्स बना रहे हैं, अगर आपने ऐसा कुछ किया है तो आज आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। अदरवाइज आपको आज अपना रिजल्ट मिल जाएगा कि आज कितने नंबर आते हैं 60 में से। 60 में से अगर आपने 50 प्लस 55 प्लस कर दिए तो इसका मतलब है कि तैयारी बढ़िया है। अदरवाइज आपको तैयारी करने की अभी बहुत ज़्यादा आवश्यकता है, आप बहुत पीछे हो इन सभी लोगों से। तो आज का पहला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, बताइए। तो अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस किस दिन मनाया जाता है? ओके, बिल्कुल मैं समय नहीं लूंगा, सीधे आप लोग को आंसर बताऊंगा और आप लोग मुझे बताइए, क्योंकि टेस्ट होगा एक छोटा सा। तो अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस मनाया जाता है 1 मई को। 1 मई को मनाते हैं श्रमिक दिवस, 1 मई श्रमिक दिवस। अगला क्वेश्चन देखिए, आईएएस की फुल फॉर्म बताइए। आईएएस की फुल फॉर्म क्या होती है? Option number A, option number B, C या फिर डी। आईएएस का मतलब पता है क्या होता है? भारतीय प्रशासनिक सेवा, अखिल भारतीय सेवाओं की प्रशासनिक शाखा है। इसमें आप लोग के जो आईएएस और आईपीएस बनते हैं। आईएएस मतलब था भारतीय पुलिस सेवा, आईएएस ये जो है आप लोग का, ठीक है ना, ध्यान दीजिए दोस्तों, एक होता है आपका आईपीएस, ये आपका पुलिस सेवा वाला हो गया, एक होता है वन सेवा, ये आईएफएस हो गया। तो इसमें आप लोग का आईएएस हो गया आपका इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, ये है आपका आईएएस इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, हो गया ना। आईपीएस में पुलिस सर्विस आ जाता है और इसमें आपका आ जाता है प्रशासनिक हो जाता है, एडमिनिस्ट्रेटिव, ये प्रशासनिक अधिकारी होता है, ठीक है ना। ये आपका भारतीय प्रशासनिक सेवाओं में से एक है आपका जो आईएएस, और आईपीएस पुलिस सेवा होती है और आईएफएस ये वन सेवा होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन में सिक्योरिटी काउंसिल में कितने स्थायी सदस्य हैं? 3, 4, 5, 6। तो आपको बता दें स्थायी कितने हैं? 5 हैं और अस्थायी 10 हैं, कुल मिलाकर 15 देश हैं इसके सदस्य देश। तो 5 हैं आपके स्थायी। श्रीनिवास रामानुजन थे एक महान वकील, गणितज्ञ, चिकित्सक, फिल्म अभिनेता।
तो ये एक बहुत ही महान गणितज्ञ थे, मैथमेटिशियन थे, तो आपका राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बताइए, गोवा राज्य में कितने जिले हैं? गोवा राज्य में कितने जिले हैं? देखिए गोवा को दो जिलों में बांटा गया, एक है उत्तरी गोवा और एक है दक्षिणी गोवा। तो <clears throat> आपका सही जवाब हो जाएगा यहाँ से, गोवा को दो जिलों में बांटा गया, उत्तरी गोवा इसको तीन उपविभागों में बांटा गया, जिसमें पणजी, मैपुसा, विकोलिम, जबकि दक्षिण गोवा को पांच उपखंडों में बांटा गया है, पोंडा, मोरमुगाओ जो वास्को डी गामा है, मारगावो, ठीक है ना, क्यूपेम और आपका यहाँ से धारबंदोरा, ये पांच उपखंडों में बांटा गया। जिले दो हैं, एक आपका उत्तरी साइड में, एक आपका दक्षिणी साइड में। और उत्तरी साइड को बांटा गया है कितने भागों में मैंने बताया आपको, तीन भागों में बांटा गया है, जिसमें आप लोग के पणजी, मैपुसा और विकोलिम आते हैं। और पांच जो है दक्षिणी भाग को जो है दक्षिणी उपखंडों को पांच भागों में विभाजित किया गया है, जिसमें आप लोग का पोंडा, मोरमुगाओ, वास्को डी गामा, मारगावो, क्यूप्रेम और आप लोग का धारबंदोरा आता है। तो आपका सही जवाब हो जाएगा यहाँ से दो हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, विंग्स ऑफ फायर के लेखक कौन थे? <clears throat> तो इसके लेखक हैं आप लोग के एपीजे अब्दुल कलाम जी। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, इसको बताइए। कथक कली, कली कहाँ की है? केरल की है, तो याद होगा आपको, मैंने आपको ऐसे याद करा, कली केरल की कली, काशी कली काशी केरल, तो ये तो रटा हुआ है आप लोग को, स्किप करेंगे। पानीपत की पहली लड़ाई किन सेनाओं के बीच हुई थी? पानीपत कितनी बार बताया, 1526 21 अप्रैल का वो दिन था, और ये हुआ था बाबर और इब्राहिम लोधी के बीच में हुआ था। तो पानीपत की प्रथम लड़ाई हुई थी बाबर और इब्राहिम लोधी के बीच में हुई थी। आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी होगा। ओके, अगला क्वेश्चन, भारत का सबसे लंबा समुद्र तट इनमें से किस शहर में स्थित है? मंगलौर, कोचीन, चेन्नई, मुंबई। बताइए दोस्तों आप लोग, आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत का सबसे लंबा समुद्र तट इनमें से किस शहर में आपका स्थित है? हाँ तो दोस्तों आपने बिल्कुल सही बताया, आपका यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत का सबसे लंबा समुद्र तट इनमें से किस शहर में है? वैसे बंगाल की जो खाड़ी है इसके साथ जो चेन्नई है, ये तमिलनाडु में स्थित मरीना बीच एक प्राकृतिक शहरी समुद्र तट है जो भारत का सबसे लंबा समुद्र तट है, और यह समुद्र तट उत्तर में फोर्ट सेंट जॉर्ज के पास में, दक्षिण में फॉरेशोर एस्टेट तक विस्तृत है। इसकी दूरी करीब 6 किलोमीटर है और यह भारत का सबसे लंबा है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा चेन्नई में है। कहां पर है आपका? चेन्नई में है। अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने, वंदे मातरम गीत की रचना किसने की थी? साथियों वंदे मातरम गीत की रचना किसने की थी? ए, बी, सी या फिर डी। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। वंदे मातरम की बात करेंगे, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्लियर है? तो यहां तक तो कोई डाउट नहीं है, सब कुछ क्लियर है। वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। अब लेकर चलते हैं आप सभी को आगे। अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने जो आपको दिया गया है इसको देखिए।
भगवत गीता भारत के किस पौराणिक ग्रंथ से संबंधित है? साथियों भगवत गीता भारत के किस पौराणिक ग्रंथ से संबंधित है? अब आप लोग को यहां पर यह बताना है, बताइए, रामायण, महाभारत, वज्रायण या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही जवाब हो जाएगा यहां से कुरुक्षेत्र में, कुरुक्षेत्र की युद्ध भूमि में श्री कृष्ण ने अर्जुन को जो उपदेश दिया था वह आपका श्रीमद् भगवद गीता से, श्रीमद् भगवत गीता से संबंधित है, इसके लिए प्रसिद्ध है। तो ये महाभारत का एक अंग है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा महाभारत का ही अंग है। <clears throat> क्लियर हो गई इतनी बात? तो यहां तक तो कोई डाउट नहीं है, सब कुछ क्लियर है। अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, मुदुमलई वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? मुदुमलई वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? <clears throat> तो आपका यहां पर सही जवाब क्या हो जाएगा इसको बताइए। देखिए दोस्तों क्वेश्चन बड़ा ही महत्वपूर्ण है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को कोशिश करिए ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो आपका सही जवाब हो जाएगा तमिलनाडु। तो अगर आपका आंसर तमिलनाडु आ रहा है, बिल्कुल राइट बताया आप लोगों ने। चलिए आइए और इसका जवाब बताइए। चेक का कैंसलेशन के इसमें से किसके पूरे हस्ताक्षर से किया जाता है? प्राप्तकर्ता के, आहर्ता के, अदाकर्ता के या फिर धारक के? <clears throat> हाँ तो दोस्तों आपको बता दें कि चेक का जो आहर्ता होता है, ड्रायर, तो दोस्तों आहर्ता चेक पर अंकित समांतर रेखाओं को रद्द करके और शब्दों में लिखकर इसकी क्रॉसिंग को रद्द किया गया है और नीचे अपना हस्ताक्षर करके चेक के क्रॉसिंग को रद्द कर सकता है। तो आपका सही जवाब हो जाएगा आहर्ता। <coughs> तो जिन लोग का भी आंसर यहाँ पर आहर्ता आ रहा है बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने है, क्रिकेट के खेल में इनमें से किस शब्द का इस्तेमाल किया जाता है? क्रिकेट के खेल में इनमें से किस शब्द का इस्तेमाल किया जाता है? लेग बाई, ओके ना। तो क्रिकेट में आपको पता होगा लेग बाई का इस्तेमाल भी किया जाता है, तो क्रिकेट से ही रिलेटेड है आपका। सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का सामान्य नाम क्या है? इसका सूत्र होता है NaHCO3। तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, ये सोडियम बाइकार्बोनेट का IUPAC नाम है, जिसको बोलते हैं हम लोग बेकिंग सोडा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बेकिंग सोडा बोलते हैं। तो आप लोग यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आपका सही जवाब हो जाएगा बेकिंग सोडा। ये होगा आपका बिल्कुल राइट आंसर, ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा यहाँ से डी वाला। अब देखिए आपका अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, निम्न में से भारत का कौन सा शहर इलेक्ट्रॉनिक शहर के रूप में जाना जाता है? निम्न में से भारत का कौन सा शहर इलेक्ट्रॉनिक शहर के रूप में जाना जाता है? <clears throat> मुंबई, हैदराबाद, बेंगलोर, गुरुग्राम। तो कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु को सूचना प्रौद्योगिकी केंद्र यानी कि इलेक्ट्रॉनिक सिटी भी कहा जाता है, ओके ना। बेंगलोर हो जाएगा आपका राइट आंसर, बेंगलोर। तो जिनका भी आंसर बेंगलोर आ रहा है बिल्कुल राइट है।
अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, विश्व प्रसिद्ध अजंता की गुफा किस राज्य में स्थित है? विश्व प्रसिद्ध अजंता की गुफा किस राज्य में स्थित है, ये आप लोग मुझे बताइए। तो अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र में हैं, तो आपका सही जवाब हो जाएगा महाराष्ट्र। अब देखिए आपका अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, स्वतंत्रता के पश्चात भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? स्वतंत्रता के पश्चात भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे, ये आप लोग को बताना है। तो सभी लोग बताएंगे इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा। स्वतंत्रता के पश्चात भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड लुई माउंटबेटन। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा लुई माउंटबेटन, बिल्कुल राइट हो जाएगा। Very good class. अब देखिए आपका अगला क्वेश्चन आपके सामने, दिल्ली में स्थित किसके समाधि स्थल को राजघाट कहा जाता है? दिल्ली में स्थित किसके समाधि स्थल को राजघाट कहा जाता है? तो ये होगा आपका महात्मा गांधी जी के समाधि स्थल को। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, सत्यजीत राय निम्न में से किससे जुड़े हुए थे? सत्यजीत राय निम्न में से किससे जुड़े थे? क्रिकेट, शास्त्रीय नृत्य, फिल्म निर्देशन या बैंकिंग? तो आपका सही जवाब हो जाएगा फिल्म डायरेक्शन। तो अगर आपका आंसर फिल्म डायरेक्शन आ रहा है तो बिल्कुल राइट हो जाएगा। वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। तो साथियों वीडियो को लाइक करते रहिए, क्लास को शेयर करते रहिए और मिलकर आप सभी लोग सपोर्ट करते रहिए। अब देखिए दोस्तों आप लोग का अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए। स्वर्ण पदक विजेता खिलाड़ी दीपिका पल्लिकल और जोशना चिनप्पा किस खेल से जुड़ी हुई है? Tennis, squash, table tennis, badminton. तो दोस्तों आप लोग का यहां से राइट आंसर क्या हो जाएगा ये आप लोग मुझे बताइए। देखिए सभी लोग वीडियो को लाइक करते रहिए, क्लास को शेयर करते रहिए। तो आपका यहां पर सही जवाब हो जाएगा स्क्वैश से। तो दीपिका पल्लिकल और जोशना चिनप्पा ये भारतीय पेशेवर स्क्वैश खिलाड़ी हैं, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। आइए अगला क्वेश्चन बताइए, आपके टेस्ट का अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में मौजूद सबसे कठोर पदार्थ कौन सा होता है? तो दांतों में इनामेल होता है ना, इनामेल, तो इनामेल जो होता है हमारी बॉडी का सबसे हार्डेस्ट, सबसे कठोर पार्ट होता है, ये दांत में पाया जाता है। तो आपका सही जवाब हो जाएगा टूथ लेयर हो जाएगा। तो जिन लोगों का भी आंसर यहाँ पर दांत की परत आ रहा है तो बिल्कुल राइट है। वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। अब देखिए आपका अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू टी ओ की फुल फॉर्म क्या है? दोस्तों डब्ल्यू टी ओ की फुल फॉर्म क्या है, क्या आप लोग जानते हैं? तो डब्ल्यू टी ओ की फुल फॉर्म आप लोग की क्या है? तो ये है world trade organisation, world trade organisation. तो आप लोग इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है। अब देखिए आपका next question very very important, पूर्णिमा के बाद अगले चौदह दिनों में जहां चंद्रमा पतला होता रहता है और अदृश्य हो जाता है उसे क्या बोलते हैं? चंद्रमा की बढ़ती अवस्था, चंद्रमा की क्षयन अवस्था, चंद्रमा की वर्धन अवस्था या चंद्रमा की विकसन अवस्था, फेज ऑफ इवोल्यूशन, या मून फेज? यस, बताइए। पूर्णिमा के बाद चांद का वह भाग जो हम देख सकते हैं उसका प्रतिशत छोटा और छोटा होता जाता है जब तक कि विलुप्त नहीं हो जाता। और हम फिर से एक नया चांद देखते हैं तो छोटा होने के दौरान चंद्रमा को वार्निंग चंद्रमा कहा जाता है। वैन का मतलब होता है कम करना या कम प्राप्त करना या अस्वीकार करना। तो इसको बोलेंगे हम लोग यहाँ से ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा चंद्रमा की क्षयन अवस्था, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ध्यान से नोट करेंगे, वार्निंग चंद्रमा बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? वार्निंग चंद्रमा बोलते हैं, वार्निंग चंद्रमा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने है, ध्वनि की आवृत्ति तरंग दैर्ध्य दो है तो चाल के बीच क्या संबंध होगा? आइए देखते हैं आप लोगों में से कौन बताएगा कि आपका सही जवाब क्या होगा। तो v बराबर आपका टीवी हो जाएगा, इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। ओके, तो ध्यान दीजिएगा आपका सही जवाब हो जाएगा यहां से फर्स्ट वाला आ जाएगा। तो क्वेश्चन इस तरीके से आप लोग के एग्जाम में आते हैं कि जैसे कि मैं आपको बताना चाहूँगा, ये थोड़ा सा सही तरीके से दिया नहीं गया। जैसे कि मान लिया, माना कि ध्वनि की अगर हमारी जो आवृत्ति है ये v है, मैंने माना कि ध्वनि की आवृत्ति जो है v है, तरंग दैर्ध्य ये दो नहीं लिखा है, ये तभी तो नहीं रहा, यहाँ पर सब गलत दे रखे हैं। तरंग दैर्ध्य लैम्डा है, और अगर चाल हमारी जो है दोस्तों क्या है, चाल हमारी जो है ये v मान लिया मैंने यहाँ पर, आवृत्ति को कुछ इस तरीके से सिंबल होता है आवृत्ति का ये, तो आवृत्ति का सिंबल मैंने बना लिया। तो यहाँ पर इन तीनों के बीच संबंध क्या होता है, तो आवृत्ति दोस्तों बराबर आपका क्या होता है v, ठीक ना। ध्यान दीजिए दोस्तों, यहाँ पर बिल्कुल एक एक पॉइंट मैं आप लोग के साथ में डिस्कस कर रहा हूं बिल्कुल। तो इन दोनों के, इन तीनों के बीच में आपको रिलेशन बताना है। ओके, तो इसमें फ्रीक्वेंसी को चलिए एफ लिखते हैं, नहीं तो ये बी वी में बड़ा कंफ्यूज हो जाएंगे आप लोग। तो इस प्रकार मैं लिख रहा हूं यहाँ पर, तो आवृत्ति और तरंग दैर्ध्य के बीच में जो संबंध होता है सभी तरंगों के लिए, बी बराबर आपका होता है लैम्डा इंटू एफ। तो ये आपका होना चाहिए आपका, अगर मैं इसको एफ मानूंगा, ठीक है ना। तो एफ इसकी आवृत्ति है, एफ क्या है, ये इसकी आवृत्ति हो गई, लैम्डा क्या है, ठीक है ना, ये तरंग दैर्ध्य हो गई इसकी, एफ इसकी आवृत्ति है और लैम्डा इसकी तरंग दैर्ध्य जिसकी लंबाई मीटर में होगी। तो सवाल के ऑप्शन सही नहीं है, सवाल भी सही नहीं है, लेकिन आपको मुझे बताना था तो मैंने बता दिया। अगर आवृत्ति एफ है, तरंग दैर्ध्य लैम्डा है, चाल बी है, तो इन तीनों के बीच में रिलेशन आपका ये होगा। अब देखिए आपका अगला क्वेश्चन, एंटीजन का क्या कार्य, एंटीजन क्या कार्य करता है, एंटीजन, तो एंटीजन क्या कार्य करता है, option number A, option B, option C, option D. तो आपका यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, एंटीजन की बात करेंगे तो सही जवाब हो जाएगा ये आपका एंटीबॉडी के निर्माण को प्रोत्साहित करता है। तो ये आपका एंटीबॉडी के निर्माण को प्रोत्साहित करता है।
ठीक है ना। अब लेकर चलते हैं आप लोग को आगे। अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, इसको बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन साथियों, निम्न में से कौन सा ग्रह सूर्य का चक्कर लगाने में सबसे ज्यादा समय लगाता है? पृथ्वी तो पास में ही है, मंगल पृथ्वी के बाद ही आता है, शुक्र सबसे पहले है। तो इसमें दिए गए ऑप्शन के मुताबिक बृहस्पति ग्रह को सूर्य का चक्कर लगाने में टाइम ज्यादा लगेगा। क्यों? क्योंकि दूरी में ज्यादा नंबर पे है, दूरी में जो डिस्टेंस में ज्यादा है सूर्य से, इसलिए आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जुपिटर। ओके, क्लियर है? कोई डाउट, कोई दिक्कत, कोई टेंशन, कोई परेशानी, सब कुछ क्लियर है? आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन, शिक्षक दिवस कब मनाते हैं? तो शिक्षक दिवस आप लोग का किस दिन मनाया जाता है? तो शिक्षक दिवस मनाते हैं 5 सितंबर को। ओके, बेसिक सा क्वेश्चन था लेकिन आया हुआ है। भरतनाट्यम की उत्पत्ति किस राज्य में हुई थी? अब आपका देखिए अगला क्वेश्चन, भरतनाट्यम की उत्पत्ति किस राज्य में हुई थी? सभी लोग बताएंगे। भरतनाट्यम की जो उत्पत्ति है ये शास्त्रीय नृत्य है, एक प्रकार की शास्त्रीय भारतीय शास्त्रीय नृत्य की प्रमुख शैली है जिसका उद्भव तमिलनाडु में हुआ था। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको देखिए। WHO ने गैर संक्रामक रोगों की रोकथाम और नियंत्रण के लिए एक पहल शुरू की है। Mobile MIM, resolution MD, be healthy we mobile या फिर एयर स्ट्रिप वन। हम्म, तो यहां से आपका राइट आंसर हो जाएगा be healthy we mobile. Be healthy, ये भी आना, ये है B E be healthy, healthy रहो, बी मोबाइल हो गया ना, तो बी एच बी एम, तो ये डब्ल्यू एच ओ की एक पहल थी, बी हेल्थी, ठीक है ना, बी मोबाइल। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question, Panipat की जो प्रथम लड़ाई हुई थी किन के बीच हुई थी? ये तो क्वेश्चन मैंने अभी आपको पढ़ाया, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुई थी। सेम क्वेश्चन रिपीट हो गया पेपर में आपका। निम्नलिखित में से किसमें ऊष्मा की क्षमता सबसे ज्यादा होती है? अब दोस्तों आप लोग बताइए कि निम्नलिखित में से किसमें ऊष्मा की जो क्षमता होती है वो आपकी सर्वाधिक होती है? <clears throat> आ, पानी में, आयरन में, गोल्ड पीस में, बेंजीन में। देखिए बेंजीन की जो विशेष ऊष्मा की जो क्षमता है वो 1.74 होती है, बेंजीन की होती है 1.74 होती है। सोने में, सोने की जो होती है आप लोगों को मैं बता दूं यहाँ से 0.129 होती है जूल प्रति ग्राम में। एंड आयरन, आयरन का तो और भी कम होती है आप लोग की, 0.049 होती है। पानी में होती है 4.186, ठीक है ना, 86 जूल प्रति ग्राम डिग्री सेल्सियस। तो पानी होगा राइट आंसर, पानी, ओके ना। तो जिन लोग का वैसे पानी आ रहा है, पानी रे पानी तेरा रंग कैसा, तो इसका सही जवाब होगा क्योंकि पानी में जो ऊष्मा की जो क्षमता होती है वो सर्वाधिक होती है। अब बढ़ेंगे आगे, अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, किसने भारत की पहली स्वदेशी फिल्म राजा हरिश्चंद्र का निर्माण किया? बिमल राय, राज कपूर, दादा साहब फाल्के, सत्यजीत राय।
देखिए 1913 में राजा हरिश्चंद्र दादा साहब फाल्के द्वारा निर्देशित निर्मित भारतीय मूक फिल्म थी और इसे अक्सर पहली पूर्ण भारतीय फीचर फिल्म माना जाता है और यह रामायण और महाभारत में वर्णित हरिश्चंद्र की कथा पर आधारित है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा दादा साहेब फाल्के द्वारा इसका निर्माण किया गया था, दादा साहेब फाल्के द्वारा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखिए, किसने भारत और बांग्लादेश के राष्ट्रीय गीत की रचना की? तो भारत के भी और बांग्लादेश के भी दोनों देशों के राष्ट्रीय गीत नेशनल एंथम की रचना की। तो ये है हमारे रविंद्रनाथ टैगोर जी, रविंद्रनाथ टैगोर जी। अगला क्वेश्चन देखिए, तमाशा का जब भी नाम आता है कहाँ का है? तमाशा किस राज्य का है? लोकमंच महाराष्ट्र का है। तमाशा दोस्तों कहाँ का है? तमाशा महाराष्ट्र का है। अगला क्वेश्चन देखिए, त्रिपुरा की राजधानी है, किसकी राजधानी त्रिपुरा? त्रिपुरा की राजधानी है, is the capital of Tripura. तो त्रिपुरा की राजधानी है देहरादून, अगरतला, गंगटोक, कोहिमा। अगरतला जो है त्रिपुरा की राजधानी है, अगरतला। त्रिपुरा की राजधानी क्या है? अगरतला है। तो आपका राइट आंसर यहां से क्या हो जाएगा? अगरतला हो जाएगा। यूएनओ के सुरक्षा परिषद में कितने स्थायी सदस्य हैं? तो ये भी मैंने अभी आपको पढ़ाया था। स्थायी कितने हैं? पांच हैं। अस्थायी कितने हैं? तो आपको पता होना चाहिए यहाँ पर। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? पांच इसमें मेंबर जो है आप लोग के बिल्कुल स्थायी हैं, परमानेंट हैं, और दस आपके अस्थायी हैं। डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये है आपके भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। अगर आपने चूज किया ए, बिल्कुल राइट है। आइए और अगला क्वेश्चन बताइए, एक संयंत्र है जो किसी वस्तु की दूरी और दिशा का पता लगा सकता है, वो कौन सा है? एक संयंत्र है जो किसी वस्तु की दूरी और दिशा का पता लगा सकता है, वो है आपका रेडार। तो जिनका भी आंसर रेडार आ रहा है बिल्कुल राइट है। रेडा, रेडार एक ऑब्जेक्ट डिटेक्शन सिस्टम है। रेडार एक ऑब्जेक्ट डिटेक्शन सिस्टम है जो ऑब्जेक्ट की रेंज, कोण या वेग को निर्धारित करने के लिए रेडियो तरंगों का उपयोग करता है। तो आपका सही जवाब हो जाएगा रेडार। आइए अगला क्वेश्चन आप लोग देखिए, भारत के किसी भी व्यक्ति के लिए मतदान की आयु कितने वर्ष निर्धारित की गई है? 21 वर्ष, 18 वर्ष, 16 वर्ष या 20 वर्ष? मतदान के लिए देखिए दोस्तों, संविधान के हमारे इकसठवें संशोधन के तहत आयु 21 साल से घटाकर 18 साल कर दी गई थी। तो अभी कितनी है दोस्तों? अभी 18 साल निर्धारित की गई है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 18 हो जाएगा। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी होगा। देखिए साथ ही वीडियो को लाइक करते रहिए, क्लास को शेयर करते रहिए। 40 क्वेश्चन हो चुके हैं, 20 क्वेश्चन बाकी हैं। अब फैसले की घड़ी है, देखते हैं कितने लोग आज 60 में से जो है आज 55 या 50 क्वेश्चन तक सही कर पाएंगे। आइए देखते हैं।
अब देखिए दोस्तों आपका अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, खाद डिब्बों पर टिन की कोटिंग की जाती है जस्ते के नहीं, क्यों, ऐसा क्यों है पता है आपको? क्योंकि जस्ता टिन से अधिक अभिक्रियाशील होता है इसलिए, क्योंकि जस्ता जो है टिन से ज्यादा अभिक्रियाशील होता है इसलिए भाई जस्ते की नहीं करते हैं, टिन की कोटिंग की जाती है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा zinc is more reactive than tin. Next question, Bharat के किस केंद्र शासित प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था नहीं है? भारत के किस केंद्र शासित प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था नहीं है? तो दिल्ली दिया गया आपका राइट आंसर हो जाएगा दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पहाड़ी शहर कुल्लू और मनाली ये कहां पर स्थित है? देखिए कुल्लू मनाली आपको पता है हिमाचल प्रदेश में है, आपका राइट आंसर हिमाचल प्रदेश हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, आ, किस वर्ष में भारत की राज्यसभा द्वारा क्षतिपूरक वनीकरण कोष विधेयक पारित किया गया? अब आप लोग बताइए, ये है सवाल जोरदार और मजेदार धमाकेदार, बहुत ही इंपॉर्टेंट। तो आपको मैं बताना चाहूंगा कि भाई यहां पर सामूहिक धन के नियमन के लिए सरकार के द्वारा 8 मई 2015 को 8 मई 2015 को क्षतिपूरक वनीकरण कोष विधेयक 2015 पेश किया गया था और विधेयक को एक स्थायी समिति के तहत जांच के लिए भेजा गया और ये 28 जुलाई 2016 को राज्यसभा द्वारा पारित कर दिया गया। तो ये पारित हो जाता है बाद में 28 जुलाई 2016 को ये राज्यसभा में पारित हो जाता है 2016 में। अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, अवतल लेंस के मुख्य फोकस पर मिलती हुई प्रतीत होने वाली प्रकाश की किरण अपवर्तन के बाद निकलेगी। तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, कहां निकलेगी? मुख्य अक्ष के समांतर। समझ गए आप लोग? जैसे कि मैं आपको दिखाना चाहूंगा, ये एक हमारा जो है उत्तल लेंस है, उत्तल ही तो दे रखा है, अवतल दे रखा है, अवतल, अवतल लेंस दे रखा है यहाँ पर, अवतल लेंस, उत्तल लेंस नहीं होगा, अवतल लेंस दे रखा है। तो अवतल लेंस ऐसा होता है, मैं आपको दिखाना चाहूंगा, ये इस तरीके से आपका अवतल लेंस होता है इस तरीके से। और अगर ये मेरा जो है मुख्य अक्ष हो गया, अगर इससे कोई प्रकाश की किरण अगर गुजरेगी तो यहां पर जाकर दोस्तों ये जो है मुख्य अक्ष, ये जो लाइन होती है ना, ये लाइन, इस लाइन को बोलते हैं मेन एक्सिस बोलते हैं, मुख्य अक्ष बोलते हैं, और ये लाइन इसके समांतर निकलेगी तो यहां से आपका क्या हो जाएगा, तो ये मुख्य अक्ष के बिल्कुल पैरेलल जाएगी। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब देखिए आपका अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन एक प्राकृतिक अयस्क है? निम्नलिखित में से कौन एक प्राकृतिक अयस्क है? हेमेटाइट, बॉक्साइट, मैग्नेटाइट या फिर आपका हो जाएगा स्मेल्टाइट। तो आइए दोस्तों आप सभी लोग बताइए कि आपका इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक अयस्क है, बताइए। हाँ तो दोस्तों अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, बताइए।
देखिए वीडियो को लाइक करते रहिए, क्लास को शेयर करते रहिए। हेमेटाइट, तो जिन लोग का भी आंसर हेमेटाइट आ रहा है बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान कब लागू हुआ? भारतीय संविधान कब लागू हुआ? 26 जनवरी 1950 को लागू हो जाता है। अगला क्वेश्चन, वह नदी जो पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है वो कौन सी है? कावेरी, बलगई, बराक, गोदावरी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका बराक हो जाएगा। तो आपका सही जवाब हो जाएगा बराक नदी दक्षिण असम की प्रमुख नदियों में से एक है, जो सुरमा मेघना नदी तंत्र का एक भाग है। तो आपका सही जवाब हो जाएगा बराक हो जाएगा। खानवा का युद्ध जो है किसके बीच लड़ा गया था? साथियों खानवा का युद्ध किसके बीच लड़ा गया? ए, बी, सी या फिर डी। खानवा का जो लड़ाई हुई है 16 मार्च 1527 को हुई थी और ये बाबर और राणा सांगा के बीच हुई थी। खानवा की जो लड़ाई है 1527 मेवाड़ के राणा सांगा और प्रथम मुगल सम्राट बाबर और राजपूत सेना के हमलावरों के बीच लड़ी गई। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, मुगल राजवंश का संस्थापक कौन था? मुगल राजवंश का संस्थापक, देखिए संस्थापक की बात होगी तो बाबर तो यही सबसे पहले आया था भारत में, इसी ने इसकी नींव रखी। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बाबर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, दास कैपिटल की रचना किसने की थी? दास कैपिटल की जो रचना है वो किसने की थी, ये आपको बताना है। तो देखते हैं आप लोगों में से कौन बताएगा कि इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। तो साथ ही वीडियो को लाइक करते रहिए, क्लास को शेयर करते रहिए और मिलकर आप सभी लोग सपोर्ट करते रहिए। सेशन आज का जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो दास कैपिटल की बात कर रहे थे, दास कैपिटल की रचना भाई किसने की थी? तो आपको पता होगा कार्ल मार्क्स, ओके ना। तो इस क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे तो आपका सही जवाब यहां से क्या हो जाएगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा दास कैपिटल कार्ल मार्क्स ने रचना की है। अगला क्वेश्चन, यातायात का सस्ता साधन बताइए। ए, बी, सी या फिर डी। जल मार्ग जो है यातायात का सबसे सस्ता और प्राचीन साधन है, जल मार्ग। तो अगर आपका आंसर जल मार्ग आ रहा है बिल्कुल राइट है। अगला क्वेश्चन देखिए, पृथ्वी के ब्लैंक के कारण दिन और रात होते हैं। तो पृथ्वी के किसके कारण? रोटेशन के कारण होता होगा। आकार, तापमान, बुरे लोग, या कुछ नहीं होगा। तो आपका सही जवाब हो जाएगा घूर्णन के कारण दिन और रात होते हैं। एक होता है परिक्रमण और एक होता है परिभ्रमण। दो दो टाइप की गतियां होती हैं। एक के कारण दिन और रात होता है और एक के कारण मौसम में परिवर्तन आता है, ठंड है, ठीक ना, गर्मी है, बरसात है। देखिए अब भारत में पोस्टल इंडेक्स की शुरुआत कब से हुई है? जो पिन कोड है जैसे चौबीस टू जीरो जीरो फाइव या सिक्स जो भी होता है ना, तो one two three four five six, six digit का कोड होता है पिन कोड, और इसकी शुरुआत कब से की गई थी? पोस्टल इंडेक्स नंबर, इसकी शुरुआत की जाती है आपकी 1972 से। तो आपका सही जवाब हो जाएगा 1972 होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, वायुमंडलीय दबाव किसके द्वारा मापा जाता है?
वायुमंडलीय दबाव किसके द्वारा मापा जाता है, यह बताना है। बैरोमीटर एक वैज्ञानिक उपकरण है जिसका प्रयोग मौसम विज्ञान में वायुमंडलीय दबाव को मापने के लिए किया जाता है। तो वायुमंडलीय दबाव का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी है बैरोमीटर। अब देखिए आपका अगला क्वेश्चन, धन के प्रयोग के बिना वस्तुओं के आदान प्रदान किस प्रणाली के अंतर्गत आता है? ए, बी, सी या फिर डी। इसको बोलेंगे एक्सचेंज सिस्टम बोलेंगे, विनिमय प्रणाली हो जाएगा। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? हाँ बिल्कुल सही बोला आपने, सहारा है। सिंपल सा क्वेश्चन है लेकिन आया है एमटीएस में। अगला क्वेश्चन देखिए आप लोग को क्या दिया गया है, विशिष्ट विशिष्ट अद्वैत नामक दर्शन शास्त्र की स्थापना किसने की थी? विशिष्ट अद्वैत विशिष्टाद्वैत नामक दर्शन शास्त्र की स्थापना किसने की थी? तो विशिष्ट अद्वैत की स्थापना रामानुजम ने 1017 से 1037 के द्वारा की गई। आपका राइट आंसर हो जाएगा रामानुज आचार्य। रामानुज आचार्य होगा इसका बिल्कुल राइट आंसर। तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब देखिए आपका अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, मंदिर का निर्माण, किस मंदिर का निर्माण राज राज चोल द्वारा किया गया था? तमिलनाडु के तंजावुर में स्थित बृहदेश्वर मंदिर का जो निर्माण है यह करवाया गया था आपका। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु का बृहदेश्वर मंदिर। एंड ये है this is the last question of this class. Mohammad पैगंबर का जन्म कहाँ हुआ था? मोहम्मद पैगंबर जी का जन्म लगभग 570 ईस्वी में मक्का के अरेबियन शहर में हुआ था और वह इस्लाम के संस्थापक थे और इस्लामिक सिद्धांत के मुताबिक वह एक पैगंबर और ठीक ना परमेश्वर के दूत थे, जिन्हें आदम, अब्राहम, मूसा, यीशु और अन्य पैगंबरों के द्वारा पूर्व में दिए गए एकेश्वरवादात्मक उपदेशों को प्रस्तुत करने और उसकी पुष्टि करने के लिए भेजा गया था। ओके, तो आपका राइट आंसर यहां से हो जाएगा ऑप्शन ए है मक्का। तो जिनका भी आंसर ए आ रहा है बिल्कुल राइट है, वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों कैसे लगी क्लास? उम्मीद करता हूं कि आज का सेशन आपको बहुत पसंद आया होगा, आज की क्लास आपको बहुत इंपॉर्टेंट लगी होगी, बहुत हेल्पफुल लगी होगी। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, क्लास को शेयर कीजिएगा। और आज किसने जो है साठ में से जो है किसने जो मैंने देखा कितने कम टाइम में आप लोगों को क्वेश्चन करवा दिए, साठ में से पचास प्लस या पचपन प्लस सही किए। कमेंट में अपना नाम जरूर बताएगा। ओके ना, हम देखेंगे भाई किस किसने जो है क्वेश्चन सही किए। और फिर से आप लोगों का टेस्ट होगा दोस्तों, मिलेंगे आप लोगों से अगली बार। तो फिर मिलेंगे आप लोगों से आपकी अगली क्लास में। आप हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, ईश्वर आपको कामयाबी दे, तरक्की दे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय बीएसए।